हेलो दोस्तों, जीरो लैब में आपका एक बार फिर से स्वागत है, यहाँ पर आप देखेंगे यह आटोमेटिक लिक्विट सोब डिस्पेंसर है, जो की टचलेस है, यानि बिना चुए ही आप इससे लिक्विट सोब जो है उसे बाहर निकाल सकते हैं, इस तरीके से दूर से यहाँ हम करते हैं और यह लिक्विट सोब जो है उसे बाहर निकाल रहा है, तो आज की वीडियो में मैं आपको इसके बारे में detail information देने वाला हूँ, कैसे यह काम करता है और what inside, यानि इसके अंदर कौन-कौन से component लगे हैं, तो यह लिक्विट सोब डिस्पेंसर जो है और बाहर निकाल सकती है, तो यहाँ पर जो लिक्विट सोब डिस्पेंसर है, वो कुछ इस तरह का है, और इसमें sensor लगा हुआ है, यहाँ पर एक IR LED लगी है, नीचे IR sensor है, और यहाँ से आप देखेंगे, यह off position में है, इसको हम on कर सकते हैं, यह on position में हो गया, मैं इसे off कर देता हूँ, यहाँ पर आप देखेंगे, इसमें इस जगे पे एक sensor लगा है, और यही पूरा work करता है, यहाँ पर आप देखेंगे, इससे खोलने के लिए आपको कहीं भी कोई screw नहीं दिखाई देगा, तो सबसे पहले इसका नीचे का part है, इससे हम निकालेंगे, यह बड और इसमें rubber की packing भी लगी है, आप देखेंगे, यह इस तरह से switch जो है, इसमें slider switch को movement देता है, यहाँ पर एक slider switch लगा है, जो कि इसको operate करने के लिए, यानि on करने के लिए है, यहाँ पर इसमें alkaline cell डले है, यह 1.5 volt के alkaline cell है, जो कि काफी powerful होते है, डिवरा cell के भी cell alkaline होते ह इसमें cell पड़े हुए है, alkaline cell यूज करने पर product जो है, वो काफी लंबे समय तक चल सकता है, अगर इसमें normal cell डालते हैं, तो एक दो महीने में ही, यह cell जो है, वो खराब हो जाएंगे, यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा, इसमें जो cell यूज किये गए है, वो dual A type cell दो और यह तीसरा, तो इन screws को अब हमें खोलना है, तो मैं screwdriver की साहता से इसे खोलने का प्रयास करता हूँ, काफी प्रयास करने के बाद भी मैं इस screwdriver से इसे नहीं खोल सका, यहाँ पर screwdriver की tip जो है, वो भी आप देखेंगे मोड चुकी है, यानि यह screwdriver जो है, वो खराब हो गया इसे हम इसे नहीं खोल पाएंगे, तो मैं दूसरा screwdriver जो है, वो अब इस्तमाल करूँगा, यह star type screwdriver है, और इसका इस्तमाल करके मैं आसानी से इन screws को खोल सकता हूँ, तो चलिए मैं जल्दी से इन screws को खोल देता हूँ, यहाँ पर आप देखेंगे मैंने तीनों screw जो है, उन् निकालने का प्रियास करता हूँ, तो screwdriver की दूसरी side से हम इस तरह से उपर उठाने का प्रियास करेंगे, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि मैं gap बनाने की कोशिस कर रहा हूँ, कि यह आसानी से बाहर आ जाए, जिससे कि मैं आपको इसके अंदर के जो internal parts हैं उन्हें दिखा स मैं इसे इस तरह से बाहर करने का प्रियास करता हूँ, लेकिन अब भी मैं इसे बाहर नहीं कर पा रहा हूँ, कारण यह है कि यह कहीं से fix है, जिससे हमें lose करना होगा, तो यहाँ पर काफी प्रियास के बाद भी आप देखेंगे, internal parts जो हैं वो बाहर को नहीं आ रहा है, यह कहीं न कहीं attach होगा, तो यहाँ पर जो ऊपर यह खोलने की जगह है, इसे हम खोलने का प्रियास कर देंगे, यहाँ पर आप देखेंगे, मैं screwdriver की साहता से इसे खोलने का प्रियास कर रहा हूँ, और इस तरह से जब हम इस part को खोल देंगे, तो हम आसानी से यह जान पाएंग आता है, वो यह अंदर ही कुछ pipes हैं, जो की नीचे साइट से आने वाले pipe के साथ में attach हैं, तो मैं पहले यह liquid soap जो है, जो इसमें पहले से था, उसे साफ कर लेता हूँ, यह मेरे हातों में आ गया है, चलिए अब मैं फिर से इसे निकालने का प्रियास करता हूँ, जहां से य आता देता हूँ, इस तरह से धीरे से यहां पर किसी भी चीज के तूटने की स्थित में यह repair नहीं हो पाएगा, यहां पर आप देखेंगे इसमें जो IR LED है, उसे भी मैंने उसकी लेक्स को सीधा करके आसानी से बाहर कर दिया है, तो इस तरह से जब उपर का जो पार्ट है जहां से liquid soap निकलता है, उसे निकालने के बाद आप इसे आसानी से खोल पाएंगे, यहां पर अंदर के जो parts हैं वो आप देख पारें, इसमें एक motor भी लगी है, और यह इस तरह से यहां पर attach होती, जिसके बाद motor rotate होती है, और इसमें काफी सारे gears जो हैं, आप देख पाएं जिससे की motor का rotate होना बंद हो जाता है, यानि यह एक तरह से dose pump की तरह काम करता है, यहां से liquid soap जो है वो अंदर जाता है, और इसके अंदर एक तरह का pump लगा हुआ है, जो कि liquid soap को खीच कर इस नली द्वारा ऊपर जहां पे liquid soap निकलता है, वहां पे भेजता है, यहां पर एक electronic circuit circuit लगा हुआ है, और cell द्वारा supply जो है, जब हम slider switch को on position में लगते हैं, इस circuit में जाती है, जिससे की circuit क्या करता है, कि इसकी motor को supply भेजता है, motor rotate होती है, चूंकि motor में काफी सारे gear लगे हैं, जिनमें एक बड़ा gear है, जिसमें एक उभरा हुआ भाग है, जो की rotate होने पे एक ऐ एक IC लगी है, देखेंगे, इसमें काफी सारे SMD components भी लगे हैं, मैं IC को थोड़ा साफ करके आपको उस पे क्या marking है, दिखाने का प्रियास करता हूँ, तो मैं IC को साफ कर लेता हूँ, और कोसिस करता हूँ कि इसमें जो लिखा हुआ है, वो आपको दिखाई दे सके, काफी स की मदद से, इसमें लगे हुए जो pump है, उसको movement देती है, यहाँ पर motor कब on होनी है, यह निर्धारित होता है, इस IR sensor द्वारा, अच्छा, motor में supply तभी जाती, जब यहाँ पर एक IR sensor जो लगा है, यह वाला IR sensor, इसके द्वारा signal जो है, वो भेजा जाता है, तो यहाँ पर इस इस तरीके से IR sensor का इस्तमाल करके इस touchless liquid soap dispenser को बनाया गया है, मैं इस IR sensor को भी निकालने का प्रियास करता हूँ, लेकिन आप देखेंगे, इसे मैं आसानी से नहीं निकाल पा रहा हूँ, इसलिए मैं इसे नहीं निकालूँगा, चुकि सारी चीजे आप काफी अच्छी तर आसी मुझे नहीं मिल पाएंगे, तो यहाँ पर आप देखेंगे, कि यहाँ पर जो gears लगे हैं, उनके द्वारा ही pump को movement दिया जाता है, जिससे कि यह liquid soap dispenser जो है, वो work करता है, यहाँ पर इस liquid soap dispenser में लगे हुए switch को, इस gear जिसमें एक उभरा हुआ भाग है, यह निश्चि है, इसके press होते ही, motor में supply जानी बंद हो जाती है, यहाँ पर आप देखेंगे, यह IR LED है, जो उपर side लगी होती है, और इसका जो IR sensor है, वो नीचे side है, जिससे मैंने अभी आपको पहले दिखाया था, तो इस तरह से यह liquid soap dispenser जो है, वो work करता है, अगर आप भी liquid soap dispenser purchase करना च हैते, तो मैंने वीडियो के description में कुछ link दिये है, उमीद करता हूँ यह वीडियो आपके लिए helpful रहेगा, आज के वीडियो में इतना ही, thanks for watching, have a nice day.